Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो जो फ्लोर मैट देख रहे हो, मिनी फ्लोर मैट, इसे बनाया है बिल्कुल वेस्ट चीज़ों से। घर पे बनाएंगे बहुत ही खूबसूरत तरीके से, इजी एंड क्विक। ना ही सिलाई मशीन का यूज़ किया है, ना ही कैंची का। मैंने यहाँ पे यूज़ किया है सोफे कवर का। तो यहाँ पे दो पीस ले लीजिए सोफे कवर का। राउंड में हो तो राउंड में चलेगा, स्क्वायर में हो आपके पास तो वो भी चलेगा, कैसा भी हो बस दो पीस चाहिए। आप बड़े साइज़ में बनाना चाहते हो तो सारे पीसेस को आपस में ज्वाइन कर दीजिए। तो यहाँ सिर्फ मैं दो पीसेस ले रही हूँ, दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ रखना है। अब आप चाहो तो यहाँ से यहाँ तक सिलाई मशीन का यूज़ कर सकते हो स्टिच करने के लिए। सिलाई मशीन नहीं है तो आप हाथों से भी स्टिच कर सकते हो। सिंपली यहाँ से यहाँ तक हेमिंग कर लीजिए। सिलाई करने के बाद ऊपर से आप चाहो तो टॉप स्टिच लगा लो, एक बैठी हुई सिलाई, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अगर हाथों से स्टिच कर रहे हो तो ऊपर से टॉप स्टिच लगाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने हाथों से स्टिच किया है इसलिए मैंने टॉप स्टिच नहीं लगाया है, सिंपली सिलाई कर ली है। अब क्या करना है, लेना है वुलन शॉल। अगर वुलन शॉल नहीं, देखिए वुलन शॉल बहुत पुरानी है और बिल्कुल रोए निकल चुके हैं इसमें, तो इसको मैं इसके बराबर फोल्ड कर लूँगी। आपके पास नहीं है, पुरानी बेडशीट है, आप बेडशीट का भी यूज़ कर सकते हो। वुलन बेडशीट है तो और भी अच्छी बात है। देखिए इसे मैंने फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। फोर लेयर में फोल्ड करने के बाद जो आपका मेन फैब्रिक था जिसका आपको कारपेट बनाना है, जो मैंने सोफे कवर को रेडी किया है, इस तरीके से फ्रंट साइड इसका ऊपर की तरफ कर दीजिए, बैक साइड नीचे की तरफ कर दीजिए। और जो ये कॉर्नर निकले हैं, ये जो सोफे कवर का राउंड वाला पोर्शन है, इसी के बराबर इसको एडजस्ट कर लीजिए। तो हल्का सा फोल्ड करेंगे, इसके बराबर आ जाएगा, कॉर्नर दिखाई नहीं देंगे। अब आपको सिलाई मशीन से सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको धागा बिल्कुल सेम कलर का लेना है ताकि जब मैं स्टिच करूं तो धागा बिल्कुल भी दिखाई ना दे। तो आपको यहाँ पे सिलाई मशीन की का भी यूज़ नहीं करना है, ना ही आपको सुई धागे से स्टिच करने की ज़रूरत है। आपको छोटे छोटे टक लगाने हैं। ये बहुत सिंपल ट्रिक है। और साथ ही साथ ना आपका जो फ्रंट साइड और बैक में आपने जो भी कपड़े का यूज़ किया वो अलग अलग नहीं होता और बिना मेहनत का आपका फटाफट से मिनी कारपेट बन जाता है। तो बिल्कुल नया तरीका है, ईजी एंड क्विक, इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। ये इतनी फटाफट से बन के रेडी हो जाता है कि आप इसको विंटर्स के अलावा भी किसी सीज़न में यूज़ कर सकते हो। तो देखिए सिंपल यहाँ पे मैंने टक लगाया है। तो हाथों से जब टक लगाइएगा उसके बाद कपड़े को इस तरीके से खींच लीजिएगा। अब बस यहाँ पे नॉट लगा लेंगे, अच्छे से पक्का कर लीजिएगा। चार से पाँच बार इस तरीके से करने के बाद आप नॉट लगा लीजिए। तो यहाँ पे एक नॉट लग चुकी है। तो इसी तरीके से ना आप अब आपको सिंपली यहाँ पे टक लगाना है। तो सुई धागे से स्टिच करने की भी दिक्कत नहीं है, तो आपका बहुत सारा टाइम भी बच जाएगा, आपको सिलाइयाँ भी नहीं लगानी पड़ेंगी। सिंपली आप टक कर लीजिए। तो इस तरीके से थोड़े थोड़ा स्पेस छोड़ दीजिएगा और चार से पाँच बार अच्छे से टक लगाकर पक्का कर लीजिएगा। इससे आपका फ्रंट साइड और बैक साइड इधर उधर नहीं भागेगा और आपका जो कारपेट है बहुत ही जल्दी कम समय में तैयार हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिर्फ एक जगह पे टक लगाया है, बाकी जगह पे आपको सेम तरीके से टक लगाने हैं।
तो देखिए इस तरीके से आपको बस तीन से चार बार पक्का कर लीजिए, अच्छे से नॉट लगा लीजिए। तो एक बार ये आइडिया आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ईजी है, बहुत फटाफट से बन के रेडी हो जाता है। तो देखिए ये जो कॉर्नर है, इस कॉर्नर को इसके बराबर आपको सेट कर लेना है। तो यहाँ पर मेरा राउंड शेप है, राउंड शेप को जो ये कॉर्नर वाला है इसमें एडजस्ट कर लीजिए। देखिए इस तरीके से फंसा लेना है धागे में और जो आपका ये सोफे वाला कवर है इसके ऊपर सेट करते जाइए, कहीं भी रिंकल नहीं आना चाहिए और अच्छे से पक्का कर लीजिए। बस सेम तरीके से आपको बाकी कॉर्नर भी बनाने हैं। तो ये मैंने एक कॉर्नर बनाया है, बाकी तीन कॉर्नर भी आपको ऐसे ही बनाने हैं सेम तरीके से। तो सिंपली आप टक लगा लीजिए, तो इससे आपका फ्रंट साइड और बैक साइड अलग अलग नहीं होगा और आप इसे as a mini carpet floor mat किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस विंटर्स के अलावा आप इसको बाकी सीज़न में भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए थोड़ा थोड़ा सा गैप है, बाकी पूरे पे आपको इस तरीके से टक लगाना है। मैंने यहाँ पे इसे कंप्लीट कर लिया है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, ईजी एंड क्विक बन के रेडी हो चुका है। अब मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से आपको बाकी जगहों पे भी सेम तरीके से ही टक लगाने हैं दूर दूर। तो सारा प्रोसेस यही रहेगा। तो बस सेम तरीके से आपको पहले किनारे से स्टार्ट करना है, इसके बाद आप बीच में टक लगा लीजिए। देखिए बहुत ईजी है इसको बनाना, यहाँ भी टक लग गया है। तो दूर दूर बस आपको इस टक लगाने हैं ताकि इसमें सेट हो जाए। जिस शेप में है इसी शेप में लगाते जाइएगा, थोड़ा सा स्पेस छोड़ दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा कारपेट बन के रेडी हो चुका है और मैंने दो बनाए। इतना आसान है इसको बनाना कि आप इसको बहुत ही कम समय में बना के रेडी कर सकते हो। तो देखिए मैंने दो पीसेस बना के रेडी किए हैं। आप अपने सोफे के पास डाल सकते हो या फिर अपने बेड के पास डाल सकते हो। और सबसे अच्छी बात है आप इसे विंटर्स के अलावा भी यूज़ कर सकते हो किसी भी सीज़न में। हर तरीके से अच्छे लगते हैं, बैठने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। बच्चे हैं घर में तो बच्चों को दे दीजिए, अपने टॉयज़ वगैरह खेलने के लिए, स्टडी करने के लिए बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए इस तरीके से हमारा ये मिनी कारपेट बन के रेडी हो चुका है। आप इसको सोफे के अलावा बेड के पास भी डाल सकते हो। देखिए कितना प्यारा इसका लुक आ गया है और ये बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल में लग रहा है। अभी मैं इसको आपको बेड के पास भी डालकर दिखाती हूँ। बहुत ही प्यारा इसका लुक आया है और ये बहुत ही ईजी तरीके से बनाकर मैंने रेडी किया है। ना सिलाई लगाने का झंझट है और ना ही हाथों से स्टिच करने का झंझट है। सिर्फ आपको सिंपली टक लगाने हैं दूर दूर, बस अच्छे से पक्का कर लीजिए और आपका फ्लोर मैट बन के रेडी हो जाएगा।
तो देखिए मैंने
मैंने यहाँ पे इसको बेड के पास डाल दिया है। तो इस तरीके से विंटर्स में आप जब बेड से उतरते हो ना तो, तो आपको फ्लोर पे ठंडा नहीं लगता है।
पुरानी मैक्सी है ये, इसका यूज़ करूँगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप पुरानी लेगिंग, टी शर्ट कुछ भी ले सकते हो, कोई पुराना कपड़ा यूज़ कर सकते हो। तो मेरे पास एक होजरी की मैक्सी है और एक एक लेगरे की मैक्सी है, तो मैं दो मैक्सी का यूज़ करके यहाँ बनाऊँगी। आप कोई भी कलर कॉम्बिनेशन ले सकते हो, बहुत ईजी होता है इसको बनाना और बहुत जल्दी बन जाता है फटाफट से। तो लंबाई में सवा इंच की पट्टियाँ कट करनी है, तो दो पार्ट अलग नहीं करेंगे, एक साथ कट कर लेंगे तो सारी पट्टियाँ एक साथ कट हो जाएंगी। सवा इंच की पट्टियाँ लंबाई में कट करनी है। ऐसे ही ये पर्पल वाली मैक्सी का भी कट कर लूँगी। देखिए दो स्टेप्स अलग-अलग मेरे पास आ जाएंगी। अब क्या करना है, मैं पट्टियों को ज्वाइंट करने का तरीका बता रही हूँ आपको। ऐसे कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए हमें यहाँ बेसिकली बीच में होल बनाना है। तो यहाँ पे मैं सुई धागे का इस्तेमाल नहीं करूँगी, बहुत आसान है इसको बनाना। छोटा सा कट लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पे ये होल आ गया। आप छोटा होल बनाइएगा, थोड़ा सा बड़ा बन गया है। तो इस तरीके से दोनों होल पे होल रख लीजिएगा, होल पे होल सेट हो जाएगा। इसके बाद से जो ऊपर वाली स्ट्रिप्स है इसका एंड पार्ट उठाना है और पीछे से हमें इंसर्ट कर लेना है इस वाले होल में और इस पट्टी को खींच लेना है। ये देखिए हमारा बिल्कुल जॉइंट हो गया और ये कहीं से भी निकलेगा नहीं। तो बिना सुई धागे से जॉइंट करने की टेक्निक है ये। इस तरीके से इसको भी जॉइंट कर लूँगी और जब भी डोरमेट बनाते समय पट्टियाँ कम लगेगी हम इसी मेथड से इसको जॉइंट कर लेंगे। अब क्या करना है, एक पट्टी ग्रीन लेनी है, एक पट्टी पर्पल लेनी है, फिर एक पट्टी ग्रीन लेनी है और एक पट्टी पर्पल लेनी है। आप कलर कॉम्बिनेशन अपने हिसाब से भी ले सकते हो। अब क्या करेंगे, इन चारों के एंड पार्ट में एक नॉट लगा देंगे। तो इस तरह से एक सिंपल नॉट लगाना है। आप कहीं भी इसको फंसा कर बना सकते हो। मैंने ये पेपर पैड पे फंसा दिया है। अब क्या करेंगे, जो बीच वाले दो ये जो लिया है मैंने पार्ट, इनको स्ट्रेट रखना है। बिनाई सिर्फ इन साइड साइड वालों से होगी। ऊपर वाले स्ट्रैप को ऐसे फोल्ड करना है और पर्पल वाली पट्टी को इसके अंदर से ले जाना, मतलब इन तीनों को ये फिक्स कर देगा। इसके बीच से निकालना और ऐसे हल्का सा नॉट लगाना, बहुत टाइट नहीं करना है और बहुत लाइट नहीं करना है। फिर स्टेप्स ऐसे लेनी है आपकी, इस साइड से इन तीनों को फिक्स करते हुए अंदर से ले जाना है और फिर इन दोनों स्ट्रैप्स को खींच लेना है। यही मेथड बार-बार करना है। इन तीनों के अंदर से ले जाना है और पट्टी को खींच लेना है। बहुत टाइट हाथों से मत करिएगा।
ये देखिए इस तरीके से करते जाना है और हमारा जो ये तैयार हो रहा है पूरा, ये तैयार होता चला जाएगा। फिर से इन तीनों के अंदर से ले जाना है और खींच लेना है। इसी मेथड को बार बार रिपीट करना है। और अब आप चाहो तो जितना लंबा तैयार करना चाहो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से तैयार कर सकते हो। बहुत आसान होता है बनाना, फटाफट से बन जाता है। तो लैकरे की मैक्सी है एक, तो ये कुछ ज़्यादा स्ट्रेचेबल है। तो इस तरीके से देखिए दो तरह का फैब्रिक है। आप किसी भी पुराने कपड़े इसका यूज़ करके बना सकते हो इसको ईज़िली। मैं पास से दिखाती हूँ, देखिए इस तरीके का इसका लुक आ रहा है और ये बहुत सुंदर लगता है देखने में। बस इसी मेथड से आपको बनाते जाना है और जहाँ पट्टियाँ कम होंगी वहाँ उसी मेथड से जॉइंट कर लीजिएगा जैसे मैंने बताया है। देखिए मैंने सारा तैयार कर लिया है और एक्स्ट्रा जो पर्पल पट्टियाँ बची थी उन सबको जॉइंट करके एक सा कर लिया है। ये देखिए ये इसका फाइनल लुक है पट्टियों को बिनने वाला। अब क्या करना है, अब इसको जॉइंट करना है। जॉइंट कैसे करेंगे, जो ये मैंने नॉट लगाया है सबसे पहले इसको सेटल करेंगे। तो इसको फिक्स करने के लिए क्या करेंगे, खूब सारा थ्रेड लपेट देंगे इसमें ताकि ये खुल खुले ना। अब इसे कट कर देंगे। अब आपकी मर्ज़ी हो आप इसको सर्कल में बनाओ या आपकी मर्ज़ी आप इसको ओवल शेप में बनाओ। मैं इसको ओवल शेप में बना रही हूँ। तो सुई धागे से सिलते जाएंगे साइड साइड में और इसको लपेटते जाएंगे एक साइड से। ये देखिए कॉर्नर से कॉर्नर सिलना है और लपेटते जाना है और ये फटाफट से बन जाता है। इस मेथड से आप छोटे बड़े साइज़ में किसी भी साइज़ में बना सकते हो। आप पुरानी साड़ी का भी यूज़ कर सकते हो, पुराने दुपट्टे का भी यूज़ कर सकते हो।
इस तरीके से राउंड राउंड करते जाना है और स्टिच करते जाना है। तो देखिए मैं बताती हूँ एक बार, ये इस तरीके से कुछ आता जाएगा और स्टिच करती जाऊँगी मैं, उसका शेप ऐसे आएगा। ये देखिए इतना स्टिच कर लिया है मैंने। इसको गोल राउंड राउंड घुमाती जाऊंगी और स्टिच करती जाऊंगी किनारे किनारे। तो ये है इसका फाइनल लुक।
आज मैं आपको पुराने कुशन कवर से बहुत ही बढ़िया सा अलग हटके डीआईवाई करके दिखाऊंगी और आपको बहुत पसंद आने वाला है ये। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा बिना स्किप किए। देखिए कुशन कवर की जो कंडीशन है बिल्कुल ख़राब है, जिप और थ्रेड वगैरह सब निकले हैं, सब ख़राब हो चुके हैं। तो एक दो तो ठीक है, बाकी ख़राब है। तो इसको रिपेयर करने से अच्छा है कि इसका कुछ अलग और हटके डीआईवाई करूँ मैं। देखिए कार्डबोर्ड है, अगर आप साइज़ का लोगे ना तो और भी अच्छा, मेरे पास नहीं थे। अगर आप साइज़ का लोगे तो पूरा उसका एक्यूरेट शेप आ जाएगा। तो करना क्या है, मैचिंग का मैं फैब्रिक ले रही हूँ, इसे मैं बनाऊंगी डोरी। तो आप डोरी बना सकते हो। तो जल्दी वाला डीआईवाई है तो डोरी में टाइम मत वेस्ट करिए, पट्टियाँ बना लीजिए लंबी लंबी, ठीक है। मैंने एक बार में काफ़ी लंबी पट्टी बना ली है और एक कुशन कवर में चार पट्टी लगेंगी। तो मैंने फाइव फाइव इंच की पट्टियाँ कट कर ली हैं। तो एक कुशन कवर में चार पट्टियाँ लगेंगी, तो पाँच कुशन कवर में टोटल बीस पट्टियाँ लगेंगी। तो मैंने एक साथ सारी कट कर ली है बना के। और इसके कॉर्नर कॉर्नर पे सिलाई मशीन से भी नहीं, सिर्फ सुई धागे से स्टिच कर लूँगी। जल्दी से और फटाफट से बनने वाला ये डीआईवाई है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए बीस पट्टियाँ मैंने रेडी कर ली हैं पूरी चार चार के पेयर में। अब क्या करना है, ये है कार्डबोर्ड, ठीक है। अगर आप साइज़ का लोगे ना, जैसे फिफ्टीन इंच का ही कुशन है मेरा, तो ये बहुत अच्छा आपको साइज़ देगा। फिफ्टीन इंच का अगर कार्डबोर्ड लोगे, मेरे पास छोटा है, देखिए बस ऐसे सिंपली इंसर्ट करना है इसमें। जिप अगर सही कंडीशन में तो आप जिप लगा लीजिएगा, अगर जिप सही कंडीशन में नहीं है तो आप सिंपली हल्का सा इसको टक कर सकते हो। मैं कुछ भी नहीं करूँगी, जैसा है वैसा ही करके दिखाऊंगी, ताकि वीडियो है बिना मेहनत वाला और जल्दी वाला डीआईवाई, तो आपको ज़रूर करके दिखाती हूँ ऐसे। देखिए फाइव पीस का मैंने ऐसे फ्लैट बिछा लिया है। अब करना क्या है, देखिए कॉर्नर से कॉर्नर डोरी बांध देनी है, इस ऊपर वाली डोरी को ऊपर वाली डोरी से और नीचे वाली डोरी को नीचे वाली डोरी से, बस कुछ नहीं करना है। और देखिए बनने के बाद ना आपका दिल खुश हो जाएगा, इतने सारे कपड़े स्टोर हो जाते हैं और इतना जल्दी बन के रेडी हो जाता है। तो ये फाइव पीस का कुशन देखिए इस तरह बिछा लिया है मैंने। अब मैं क्या करूँगी, पट्टी को बस ऐसे नॉट लगा लूँगी। तो सिंपली एक एक ही लगाइएगा, दो लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो पहले एक सिंपली एक एक पे नॉट लगा लूँगी, बाकी जो पार्ट बच जाएगा उस पार्ट से अगले वाली पट्टी को नॉट लगा लूँगी। देखिए इस तरीके से। अब यही प्रोसीजर तीनों साइड में और रिपीट हो जाएगा।
तो इन दो पे नॉट लगाया, जो एक्स्ट्रा बच जाएगा वो अगले वाले पे नॉट लगा लेंगे। तो ये मैंने नीचे वालों में लगा लिया है नॉट. अब ये ऊपर वाले में नॉट लगाना है। तो ऊपर वाले में मैं बो स्टाइल में नॉट लगा लूँगी ताकि लुक वाइज अच्छा लगे। ये देखिए बो स्टाइल में मैंने लगा लिया नॉट और बाकी तीनों तरफ भी यही प्रोसीजर रहेगा। देखिए हमारी बास्केट बन के रेडी हो गई है। बीच में सिंपली ऐसे सुई धागे से स्टिच कर लिया है, पूरा नहीं किया है, बस सिर्फ सिंपली टक कर लिया है। ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस बीच में टक कर लीजिएगा। बाकी जो भी अंदर आपको दिख रहा है ना, ये ज़िप खुला वाला पार्ट और ये सारा हाँ बिना शेप का, जब आप कपड़े रखोगे इसमें तो ये पूरा प्रॉपर शेप ले लेगा और देखने में बहुत सुंदर लगेगा। तो बिना मेहनत का फटाफट से बनने वाला ये डी आई वाई है, आपको बहुत पसंद आएगा। देखिए मैं कपड़े रख के आपको दिखाती हूँ। तो ये मैं बेडशीट रख रही हूँ, तो ये डबल बेडशीट है, ये देखिए सारी की सारी, और इसमें काफ़ी सामान आ जाता है। मतलब अगर आप कपड़े रखोगे ना तो मुझे लगता है पूरे कपड़े आपके आ जाएंगे इसमें। अगर आप सिर्फ बेबी का अपने कपड़े रख रहे हो तो पूरे बेबी के कपड़े आ जाएंगे जो डेली यूज़ में आप यूज़ करते हो। ये देखिए काफ़ी कुछ आ जाता है इसमें और काफ़ी अच्छा स्पेस है इसका। देखिए अभी इतना इसका स्पेस है। अगर आप कार्ड बॉक्स बड़े साइज़ में डालोगे ना, जितना प्रॉपर कुशन है, तो यकीन मानिए आपका बॉक्स ये और भी अच्छा बनेगा और काफ़ी स्पेस है इसमें और दिखने में बहुत सुंदर है। तो आप ट्राई ज़रूर करिएगा। देखिए डबल बेडशीट है और मोटी वाली बेडशीट है। ये देखिए अब आपको लग रहा होगा कि ये बॉक्स जैसा है, पहले नहीं लग रहा होगा। अब देखिए रजाई भी मैं इसमें रख के दिखाऊंगी। तो सिर्फ ये जो बेडशीट है पर्पल वाली, इसको निकाल लूँगी अभी, क्योंकि ये फ्लैट है और रजाई फुली फुली लगेगी, इसलिए मैं रजाई को पहले रख रही हूँ। अब ऊपर से मैं ये बेडशीट रख दूँगी। देखिए काफ़ी अच्छा स्टोरेज बॉक्स बन के रेडी होता है फटाफट से, बिना किसी मेहनत के, बिना। और देखिए ये कार्डबोर्ड रखने से कितना स्टिफ बना है। तो एक बार पूरा व्यू देखिए कितना अच्छा है और देखने में तो सुंदर ही, साथ साथ बिना मेहनत वाला फटाफट से बन जाता है। तो बिल्कुल नया आइडिया है ये। तो प्लीज़ अगर आपको हेल्पफुल लगे वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.